हाय दोस्तों, तो आज मैंने बनाया है मांदेली की मच्छी करी। बहुत ही सिंपल रेसिपी है दोस्तों। ये मिक्स है Goan cum Mangalorean cum South Indian style, लेकिन बिलीव मी बहुत टेस्टी बनती है। इसके लिए सबसे पहले हमें लेना है फ़िश। तो आप जो फ़िश आप यूज़ करना चाहे आप यूज़ कर सकते हैं। ये जो करी का बेस है ये कोई भी फ़िश के साथ बहुत अच्छे से जाता है। आज मैंने मांदेली ली थी तो मैंने मांदेली की ये मच्छी करी बना दी। तो मांदेली को अच्छे से मैं साफ़ कर रही हूँ। साफ़ करके देखिए मैंने ऐसे इसे बोल में रख दिया, इसे अच्छे से धो लिया है। अब कोई कोई क्या है मांदेली के टेल्स कट करते हैं, कोई नहीं करते, तो it's a choice आपका है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। बस इसे अच्छे से अंदर से साफ़ हो जाना चाहिए। अब धो पानी से धोने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा नमक लगा रही हूँ। काफ़ी लोग क्या करते हैं, साफ़ करने के बाद में जब मतलब पानी लगाने के पहले ही इसे नमक लगा के रख देते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा नमक लगाते थे लगाते हैं और फिर इसे धो लेते हैं। मैं उल्टा करती हूँ, मैं पहले इसे धो लेती हूँ और थोड़ा सा नमक लगा के रख देती हूँ। तो यहाँ पे हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। मसाले के लिए मैंने लिया है नारियल, लगभग दो मुट्ठी भर नारियल है, से अबाउट हाफ कप रहेगा। थोड़े से मैंने कश्मीर चिलीज़ लिए हैं, ये बिल्कुल तीखे नहीं हैं, सिर्फ कलर देते हैं अच्छे। दो बड़े चम्मच मैंने इसमें अक्खा धनिया डाला है और आधा चम्मच मैंने इसमें डाला है ज़ीरा। तो दोस्तों आप कश्मीर चिलीज़ का ही इस्तेमाल कीजिए, अगर आप बेड़गी या वो दूसरे मिर्ची जो है उसका यूज़ करोगे तो ये मसाला जो है ना बहुत तीखा बनता है और इतना अच्छा लाल कलर नहीं आता है इसको। तो मुट्ठी भर मैंने लहसुन भी ले लिया है, एक दो इंच टुकड़ा मैंने अदरक का ले लिया और थोड़ा सा हल्दी। तो हल्दी एकदम थोड़ा क्वार्टर टीस्पून तक हमने हल्दी लिया है। अब ये जो मिर्ची है इसके ऊपर के हम स्टेम्स हटा लेंगे और एक जो छोटा मिक्सर जार रहता है ना, जो चटनी जार रहता है, उसमें डाल के इसको अच्छे से पेस्ट बना देंगे। दोस्तों जैसे आप ये देख ही रहे कि ये रेसिपी बहुत ज़्यादा सिंपल है, आप इसे मिनटों में बना सकते हैं। इनफैक्ट ये जो ग्रेवी बेस है, ये जो मसाला है, आप इसे एक्स्ट्रा बना के फ्रीज़र में भी स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आपका मच्छी करी खाने का मन करे आप इसे निकाल के फ्रीज़र से तुरंत इसे बना सकते हैं। मतलब थोड़ी देर इसे शायद आपको अवन में डिफ्रॉस्ट करना रहेगा, लेकिन ये फटाफट हो जाता है। अब इसमें हमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है। आ, मैंने यहाँ पे लगभग आधा कप पूरा यूज़ कर लिया था, लेकिन आप देखिए आपके कोकोनट में कितना जूस है उसके हिसाब से आप थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक अच्छे से पेस्ट बना दीजिए। अब मैं इसे कोकोनट ऑयल में बना रही हूँ, आप कोई भी ऑयल में बना सकते हैं, नो प्रॉब्लम। लेकिन जब हम इसे नारियल के तेल में बनाते हैं तो इसका फ्लेवर और जो टेस्ट है वो लाजवाब होता है। अब ऑयल में हमें थोड़ा सा मस्टर्ड सीड्स डालना है। मेरे पास ये मट्टी का बर्तन है तो मैं इसमें बना रही हूँ, क्योंकि मट्टी के बर्तन में जो कोकोनट ग्रेवीज़ रहते हैं ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, पता नहीं उसका अलग ही एक स्वाद आ जाता है। तो जैसे थोड़ा सा राई तड़क गया, इसमें मैंने डाला करी पत्ता और अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक प्याज। प्याज को भी अच्छे से बारीक काट के रखा है।
तो दोस्तों ये रेसिपी जैसे मैं कह ही रही थी कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड रेसिपी, इसमें कोई तामझाम नहीं है। जो भी इंग्रेडिएंट्स ईज़िली आपके घर पे अवेलेबल है उसी से हम ये रेसिपी बना रहे हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा भी कि आपने इसे बनाया कि नहीं, और अगर बनाया तो कैसे लगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ये जो मसाला हमने पहले बनाया ना नारियल का, उसमें इमली या कच्ची कैरी भी डालते हैं। मैं नहीं डालती क्योंकि हमारे घर पे इमली या कच्ची कैरी को मतलब हेल्थ को अफेक्ट कर लेता है, इसलिए मैं नहीं डालती। लेकिन आप चाहो तो डाल सकते हैं। बट इस रेसिपी में मैंने खटाई के लिए एंड में कोकम भी यूज़ किया है। तो अब जब प्याज डाला मैंने, फिर टमाटर भी डाले थे और टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो गए। मतलब हमें ये नहीं चाहिए कि प्याज पूरे ब्राउन हो जाए, हल्के से पिंक हो जाए, थोड़ा पक गए, ट्रांसलूसेंट हो गए, तो इसमें आप टमाटर डाल दो। और फिर जो पेस्ट हमने बना के रखा था वो इसमें हमें डालना है। और जैसे पेस्ट थोड़ा दो मिनट के लिए भूनना है, ज़्यादा नहीं, आप इसमें पानी डाल दीजिए। पानी डालते वक्त याद रखिए गैस की फ्लेम स्लो रखिए, नहीं तो जो हमारा कोकोनट है वो दूध उसका अलग हो जाएगा, पानी स्प्लिट हो जाएगा वो दूध। अब इसे हमें इतना पतला करना है जितना आपको थिक या पतला कंसिस्टेंसी चाहिए। यूजुअली ये ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली नहीं खाई जाती, थोड़ी थिक ही खाई जाती है। तो थोड़ा सा पानी डालिए इसमें और फिर ऊपर से मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया। चार से पाँच मैंने हरी मिर्ची जो थी उसे लंबाई में स्लिट करके डाल दिया। और जैसे कहा कोकम डाला मैंने थोड़ा खटाई के लिए, दो पीस कोकम डाला है। इसे भी अच्छे से मिक्स करना है और इसे एक उबाल आने तक रह रुकना है हमें। देखिए अभी इसमें एक उबाल आ गया और गैस की फ्लेम को मैंने स्लो टू मीडियम पे ही रखा। और जैसे इसमें उबाल आया इसे एक बार मिक्स कीजिए और जो हमने फ़िश को नमक लगा के रख दिया था उसे हमें इसमें डाल देना है। तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेसिपी है दोस्तों, आई होप आप इसे ज़रूर ट्राई करोगे और अपने फैमिली को भी आप ये बना के खिलाइए, सबको ज़रूर पसंद आएगा, बहुत एंजॉय करेंगे आप लोग। आज मैंने इसे राइस और नीर डोसा और थोड़ा सा फ्राइड फ़िश के साथ पेयर किया है, थोड़ा भिंडी फ्राई भी है, बहुत एंजॉयबल था। Thank you for watching.